Hello friends, welcome to SITARAM IAS YouTube channel. Today in this video we will discuss VISION IAS test number 15 जो आपका PRELIMS के लिए है और ये आपका पर्टिकुलर टेस्ट है polity के लिए, ठीक है। और यहाँ पे आपको देखना है 3799 टेस्ट का नंबर, ठीक है। यहाँ पे हम चलेंगे टेस्ट में कि कौन कौन सी चीज़ें हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है और कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। कुछ चीज़ें आप स्टैटिक से कर सकते हैं, तो स्टैटिक वाली चीज़ों को हम यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ देखेंगे कि हाँ वो चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं या नहीं हो सकती, ठीक है। क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। टेस्ट सीरीज को कोशिश करेंगे एक से डेढ़ घंटे के बीच में उसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और इसमें देखिए पहला क्वेश्चन आपका है कि जनवरी 1930 में जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चालू हुआ, महात्मा गांधी ने कुछ 11 पॉइंट की जो डिमांड जो थी ना उसमें लॉर्ड इरविन को रखी थी, उसमें कौन सी चीज़ें इसमें से थी, ठीक है। तो ये था आपका reduction of rupee sterling exchange था, एबोलिशन ऑफ साल्ट टैक्स था, इसके अलावा आपका रिजर्वेशन था कोस्टल शिपिंग के लिए, ठीक है। अब साल्ट टेस्ट जो आपका साल्ट पे जो लगने वाला टैक्स जो था टैक्स, इसको हटाने की बात थी, ठीक है। इसके अलावा आपका रुपी स्टर्लिंग एक्सचेंज रेशियो जो था उसको घटाने की बात थी, कोस्टल शिपिंग को रिजर्व करने की बात थी। इसके अलावा बहुत सारी इसमें ऐसी चीज़ें थी जैसे आपका जो पोस्टल रिजर्व, आपका पोस्ट जो स्टाम्प पोस्ट वगैरह जो होता है ना, ठीक है, तो उस पर आपका जो पोस्टल स्टाम्प जो था उसका चार्ज काफ़ी हाई था, ठीक है। उस टाइम पे एक ही जरिया था कि भाई आ, क्योंकि जो तार वगैरह जो थे ना उसका सिस्टम अंग्रेजों के लिए अच्छा था, ब्रिटिशर्स के लिए अच्छा था, इंडियंस के लिए नहीं था। तो पोस्टल स्टाम्प की ड्यूटी को घटाना था, ये था, ठीक है। तो वहाँ पे वो बिल लाना था, तो जबकि यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है कि रिजेक्शन ऑफ पोस्टल बिल, तो रिजेक्ट नहीं करना था इसको, तो एक्सेप्ट करवाना था, ठीक है। तो यहाँ पे फोर्थ को यदि आप हटा देंगे ना तो आपके यहाँ पे 1 2 और 3, क्योंकि साल्ट टैक्स उस टाइम पे ज़्यादा था, ठीक है। और आपका जो फॉरेक्स था ना, इस पॉइंट को आप जरूर याद रखना क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा और कौन कौन सी चीज़ें थी यहाँ पे, एक्सपेंडिचर को कम करने की बात करी थी। इसके अलावा आपका जो टोटल प्रोहिबिशन की बात कर रहे थे यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा सीआईडी जो है कि भाई सीआईडी को रिफॉर्म करो, ये ज़्यादा वहाँ पे जो आपके क्रांतिकारी मूवमेंट जो कर रहे थे, ठीक है, उनके बारे में इंफॉर्मेशन जुटा रही थी। इसके अलावा आपका जो आर्म्स एक्ट था, ठीक है, उनको भी कंट्रोल करने की बात थी कि भाई हाँ ये जो फायर आर्म्स जो होते हैं उनका लाइसेंस इशू कर देना चाहिए आसानी से, ज़्यादा उसमें कानूनी दाव पेच नहीं लगे। और आपका ये पोस्टल रिजर्वेशन वाला ये था, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें वहाँ पे थी। एक दूसरी और चीज़ थी वहाँ पे इंपॉर्टेंट ग्यारह डिमांड में, जो आपका टेक्सटाइल प्रोडक्ट जो था ना प्रोडक्शन, उसको प्रोटेक्ट करने की बात थी वहाँ पे, ठीक है। तो टेक्सटाइल के लिए वहाँ पे काम चल रहा था। बस आपको, क्योंकि इसमें देखो ऐसी डिमांड कुछ होंगी ना, एक तो आपको याद रखना फॉरेक्स, ठीक है, कि फॉरेक्स की डिमांड जो थी ना उसकी फॉरेक्स की जो रेट थी, रेट को घटाने की बात थी ताकि हमारा जो एक्सपोर्ट है ना वो बेहतर हो सके, इकोनॉमी वाला कंसेप्ट लगाना है। दूसरा आपका जो पोस्टल रिजर्वेशन बिल था, इसको आपको थोड़ा सा मालूम रखना है कि ये हमारे फेवर में था, ठीक है, तो इसको रिजेक्ट नहीं, इसको एक्सेप्ट करवाना था। ये वहाँ पे चीज़ें थी। बाकी खर्चा वगैरह है वो तो चले गए, सीआईडी वगैरह को चाहेंगे नहीं। इसके अलावा पॉलिटिकल प्रिजनर को यहाँ से हटाना चाहेंगे कि जेलों से निकलवाना चाहेंगे कि बाहर वो आ सके, तो ये तो कॉमन चीज़ें वहाँ पे होती है, ठीक है। इसके अलावा आपका लैंड रेवेन्यू जो था उसको घटाने की बात थी। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें इसमें रही थी जो ये ग्यारह डिमांड गांधी जी ने रखी थी। ये वाला ऑप्शन यहाँ से आप हटाएंगे फोर्थ वाला, तो यहाँ से आपको 1 2 3 वाला सेट बनेगा सी।
अब यहाँ पे बात करें क्वेश्चन नंबर सेकंड, तो सेकंड में आपको देखना है क्या कि आपसे कोडावूज पूछा, तो कोडावू से आप वर्ड को लिखेंगे ना तो आपको साउथ इंडिया से लगेगा, ठीक है। और कोडावू आपका यहाँ पे देखिए कि सीधा सा आप ऑप्शन इसमें रीड कर लीजिए वीडियो को रोक के, और फिर देख लीजिए कि इसमें से क्या वो ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ देखिए कि कोडावू जो है ना, इनके बारे में एक रिसेंट में क्या किया गया है। कोडावू है, इसको आप कर्नाटका से लिंक करें, और दूसरा ये वहाँ की ट्राइब है, ठीक है। इसके अलावा इनको, ये ऐसी ट्राइब है जिसको अभी फायर आर्म, फायर आर्म जो है इनको अलाउ किया गया है, ये फायर आर्म अपने पास में रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये पहले से ही इसके जो इनके जो एंसेस्टर्स जो है ना वो पहले से वेपन्स रखते आ रहे हैं, तो इन, इनको अभी परमिट कर दिया गया है कि ये बिना किसी लाइसेंस के, मतलब आप यदि स्टेटमेंट आए ना कि they are allowed to have fire arms with permission या लाइसेंस, तो उस स्टेटमेंट पे ध्यान देना, परमिशन की जरूरत ही नहीं है इनको, नो परमिशन, ठीक है, और ये अलाउड है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा आंध्रा वाला रीजन काट देना क्योंकि लोकेशन वगैरह ज़्यादातर गलत होती है, तो यहाँ से आप हटा दें। इसके अलावा थर्ड है आपका speak Kodavu Takka that belong to the Indo Aryan. अब साउथ में इंडो आर्यन तो बिलोंग करती नहीं है ना, साउथ में कौन सी करेगी आपकी, जो आपका द्रविड़न है वो वाली स्टाइल करेगी, द्रविड़न की लैंग्वेज की स्क्रिप्ट वो करती है, तो यहाँ से ये हट जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, एक लास्ट का आप देख लीजिए डी जो ऑप्शन लिखा हुआ है यहाँ पे कि कोडावू टक्का जो है इसको यूनेस्को का लैंग्वेज मिला कि नहीं मिला, ठीक है। तो ये आपको इसमें कहा है कि has been classified as critical endangered, तो क्रिटिकल इंडेंजर्ड तो होती तो आपको न्यूज़ में भी देखने को मिलती, ठीक है, इतनी ये क्रिटिकल इंडेंजर्ड अभी नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए आप कि पे पर्सनैलिटीज़ की बात करिए, और इसमें कहा है कि इनको आपको देखना है कि मालती चौधरी है, ठीक है, आपका अलादी कृष्णस्वामी अय्यर है और आपका एन एम जोशी है, ठीक है। अब देखिए कौन सी इसमें से आपको मिलते हुए जुलते लग रहे हैं। सेकंड वाला ना अलादी कृष्णस्वामी अय्यर, ये तो आपको पता है अच्छे से कि कंस्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर रहे हैं, ठीक है, तो ये आप यहाँ से राइट जानते हैं। थर्ड आपका एन एम जोशी, तो ये general secretary all India trade union Congress, जिसको बोलते हैं ना ए आई टी यू सी, ठीक है। तो ये आपको नारायण मल्हार जोशी के बारे में आप पहले से जानते हैं क्योंकि इन्होंने 1921 में लाला लाजपत राय के साथ में आपका ए आई टी यू सी बनाया था, ठीक है, और ये इसके बाद में इसके जनरल सेक्रेटरी बन गए थे। तो ये पॉइंट आपको यहाँ से बेसिक आता है। तो दो ऑप्शन तो आप यहाँ से देखते हैं टू और थ्री सही है, ठीक है। अब आप कहाँ आगे, बी और डी में आगे, वन टू थ्री। अब मालती चौधरी के बारे में जो है ना, मालती चौधरी के बारे में दिया गया कि जनरल सेक्रेटरी थी ऑल इंडिया किसान सभा। अब देखिए ऑल इंडिया किसान सभा जो थी ना, ये एन जी रंगा वगैरह जो लोग थे ना दो, उनसे थी, तो मालती चौधरी वहाँ पे नहीं थी। तो यहाँ से आपको इसके बारे में पता है तो यहाँ से इसको हटा सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन को जब यहाँ से हटाएंगे आप तो वहाँ से उसको कर सकते हैं, क्योंकि जब 1947 से पहले की बात करें ना तो वहाँ पे आपका एन जी रंगा, ठीक है, इसके अलावा आपका जो सहजानंद सरस्वती जो थे ना, इसके अलावा इंदुलाल याग्निक, और आपका बंकिम मुखर्जी हैं, एम ए रसूल वगैरह जो लोग थे, ठीक है, ये लोगों ने जनरल सेक्रेटरी की पोजीशन रखी थी, ठीक है। तो मतलब ज़्यादातर मेल ही थे यहाँ पे, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से हटा दें तो आपका ऑप्शन बच जाएगा टू एंड थ्री। अगला ऑप्शन आपका क्वेश्चन है अपना, आ, चलो इधर चलते हैं, नहीं पहले लगातार चलते हैं अपन, फिर उधर देख लेंगे। सेवन, चलो वापस चलते हैं, कंटिन्यूस ही करेंगे क्योंकि आप यदि पहले से टेन ही क्वेश्चन अटैम्प्ट किए होंगे तो आपको इशू हो सकता है, इस वजह से पहले से यहाँ पे देख लेते हैं कि in the context of the British expansion during the early twenty century consider करना आपको दो स्टेटमेंट। दो स्टेटमेंट आपको क्या दे रखा है कि it allowed the British some control over the foreign affairs of Tibet. एक तो ये कहा है आपसे, ठीक है। तो आपको बताना है कि treaty of Lhasa, treaty of Lhasa, Lhasa आपकी तिब्बत की जगह है, ठीक है। ये ट्रीटी करी गई थी आपकी जो यंग हस्बैंड जो आपका वो था ना मिशन जो था, उस टाइम पे ये चीज़ें चल रही थी। कब की बात है ये, जो 19 स्टार्ट हुई थी ना ट्वेंटी सेंचुरी 1904 के आसपास में, तब ये चीज़ चल रही थी 1904, जो आपका कर्जन जो था ना वो यहाँ पे गवर्नर जनरल था, उस टाइम की ये बात है, ठीक है। तो उससे पहले तिब्बत जो था वो मॉन्क वगैरह जो थे उसको करते थे। तो इसमें कहा है कि it allowed the British some control over the foreign affairs of Tibet. तो देखिए ये सब इतना चलता था क्योंकि इन्होंने ट्रीटी इसीलिए की थी कि थोड़ा बहुत कंट्रोल किया या तो फुल कंट्रोल ले ले, तो थोड़ा बहुत तो एडजस्ट कर ही लेते थे कि हाँ चलो अब की बार थोड़ा कंट्रोल कर लेते हैं फिर आगे फुल कर लेंगे। तो ऐसा स्टेटमेंट जो है ना आपको यहाँ से राइट कर देना क्योंकि कंट्रोल मिल सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ है। इसके अलावा आपका है it made Tibet cede Sikkim and Chumbi valley as war indemnity, ठीक है। तो ऐसा कुछ वहाँ पे था नहीं, ठीक है, क्योंकि जो चीज़ें थी वहाँ पे वो आपकी सिर्फ आ, कह सकते हैं कि आपस में आ, ये हुआ था कि बस कुछ कंट्रोल रीजन जो है ना, कंट्रोल रीजन है, क्योंकि उधर चाइना और रशिया का इम्पैक्ट ज़्यादा था, ठीक है। तो उस पर ज़्यादा जहाँ पे जो इंटरफेयर है ना ब्रिटिश गवर्नमेंट यहाँ से कर नहीं पाई थी, ठीक है। तो इस वजह से तिब्बत को क्या है कि यहाँ पे तिब्बत की टेरिटरी इंडिया को नहीं दी गई थी, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि भाई वहाँ पे तो बफर स्टेट बनाना ही काफ़ी मुश्किल हो रहा था, इसलिए उन्होंने अफगानिस्तान वाला रीजन था ना उसको बफर बनाया था। तो ये वाला मैटर यदि आपको पता रहेगा तो आप यहाँ से सेकंड वाला जो ऑप्शन है इसको यहाँ से हटा सकते हैं, ठीक है। तो आपका यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, ये आप ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ यहाँ पे आ, और भी चीज़ें हैं स्पेशल जो आपका दर्रे वगैरह है वो आपकी ज्योग्राफी में इंपॉर्टेंट बनता है, बाकी ये पॉइंट तो हिस्ट्री के लिए इतना यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे चलते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन आपका, consider the following statement regarding veto power of the president, ठीक है। अब यहाँ पे आपका क्योंकि क्योंकि इसमें हिस्ट्री के भी कुछ क्वेश्चन थे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें पॉलिटी वाला कि वीटो पावर प्रेसिडेंट की, इसके बारे में बात करी गई है कि क्या क्या चीज़ें होती है। तो अब ये सिंपल सी चीज़ें आपको कि कौन कौन से वीटो होते हैं, तो उसमें आपका ये जानते हैं कि सस्पेंसिव वीटो है, पॉकेट वीटो है, ठीक है, इसके अलावा आपका एब्सोल्यूट वीटो है, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन देखके आपको लग जाएगा कि हाँ he has no veto power with respect to constitution amendment bill. तो C A B three sixty eight article के थ्रू जब होता है तो उसमें वो क्या है, उसके पास में ये पावर होती नहीं है, मतलब ये ऑप्शन आपका फर्स्ट जो स्टेटमेंट है आपका रॉन्ग है। ठीक है, आ, मतलब स्टेटमेंट राइट है, पावर उसके पास में नहीं है, ठीक है, उसके पास वीटो नहीं होता है। इसके अलावा अगला है आपका he enjoy pocket he enjoy pocket veto with respect to state legislation. तो उसके टाइप भी होता है जब आपका आर्टिकल 200 के अंदर जब है, आपका गवर्नर जो है ना स्टेट का, तो कुछ बिल रिजर्व करता है तो उस टाइम पे भी उसके पास में वीटो पावर आ जाती है, पॉकेट वीटो जैसी कंडीशन स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में, तो वहाँ पे है। इसके अलावा he does not have the power to execute qualified veto. ठीक है, अब ये आपको पता होना चाहिए कि क्वालिफाइड वीटो आपका होता क्या है। ठीक है, तो क्योंकि ये एक ऐसा आपका वीटो पावर है ना जो इंडियन प्रेसिडेंट के पास में नहीं है, लेकिन अमेरिकन प्रेसिडेंट के पास में है। ठीक है, तो इसलिए आपको ये पॉइंट पता होना चाहिए कि क्वालिफाइड वीटो इंडियन प्रेसिडेंट के पास में है या नहीं है। ठीक है, और बाकी इसमें आपको तीनों स्टेटमेंट आपके राइट है, तो आप यहाँ से आर्टिकल 111 में जो मेंशन है ना चीज़ें, वहाँ से एक बार आप बेयर एक्ट में जाके देख लें, और आपने पढ़ रखा होगा, आपको बस यहाँ पे देखना है कि हाँ तीनों स्टेटमेंट आपके राइट है, क्योंकि आपका जो क्वालिफाइड वीटो ये सिर्फ अमेरिकन के पास है। ठीक है, इसके अलावा बाकी जो है ना आपका आपका सब्सटेंटिव वीटो है, आपका एब्सोल्यूट वीटो है, सस्पेंसिव वीटो है, ठीक है, तो ये पॉकेट वीटो है, ये सब इंडियन वाले के पास में, इंडियन प्रेसिडेंट के पास में है। तो यहाँ से ऑप्शन वन टू थ्री वाला राइट हो जाएगा। अब सिक्स क्वेश्चन है आपका, कोई क्वेश्चन रीड कीजिए, कुछ स्टेट दे रखे हैं यहाँ पे, फिर आपसे पूछा है कुछ स्टेटमेंट है, एक दो वाला ऑप्शन आपसे गलत, आप यहाँ से उसको एलिमिनेट कर सकते हो, तो आपका यहाँ से आंसर बनेगा। पूछा है कि for which of the following state the president enjoy the power to direct that act of parliament does not apply to tribal area. ठीक है, तो इसमें से कौन सी स्टेट में जो है आपका प्रेसिडेंट एंजॉय करता है पावर कि उसके पास में कुछ ऐसी चीज़ें करने के लिए है कि पार्लियामेंट के एक्ट तो वहाँ पे अप्लाई नहीं होते, लेकिन वो खुद वहाँ पे कुछ स्पेशल मॉडिफिकेशन करके, कुछ एग्जाम्पशन करके वहाँ पे चीज़ों को बना सकता है। तो इसमें आपको ये देखना है। ठीक है, अब आपको अच्छे से मालूम है कि आपका जो सिक्स्थ शेड्यूल जो है ना वो डील करता है आपका ट्राइबल एरिया के मैनेजमेंट के बारे में। ठीक है, और वहाँ पे आपका कौन सी स्टेट है, एम ए टी एम। ठीक है, एम ए टी एम, जिसमें आपका है एम ए टी एम मतलब आपका मिजोरम है, असम है आपका ये वाला रीजन, फिर आपका ये त्रिपुरा है और ये आपका मिजोरम है, ये मेघालय है, ये त्रिपुरा आपका, ये असम रहा, ये आपका मिजोरम। ठीक है, तो ये है आपका। अब यहाँ पे देखिए कौन कौन से स्टेट्स में दे रखे हैं और पूछा क्या है कि कौन कौन से में वो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट बना सकता है। ठीक है, तो सिक्स शेड्यूल में तो चारों के बारे में है, लेकिन ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से स्टेट में चलती है ये आपको देखना है। ठीक है, तो आपका आर्टिकल 244 है ना, उसकी क्लॉज टू में लिखा हुआ है, और जब आप बात करते हैं इसमें लिखा हुआ है कि सिक्स शेड्यूल के हिसाब से वहाँ पे क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन होगा। ठीक है, और वहाँ पे ट्राइबल एरिया जो है उसके लिए इन चार में प्रोविजन चलेंगे, और प्रेसिडेंट जो है वहाँ पे कुछ कानून वगैरह बना सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख लीजिए कौन कौन से हैं। तो आपका एक तो मेघालय की हमने बात करी थी, मेघालय में ऐसा होता है, इसके अलावा त्रिपुरा है, मिजोरम है, ठीक है। ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट जो है ना, यहाँ पे आपका असम वाला ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख लें, थ्री फोर और फाइव, ये आपके स्टेट जो है यहाँ पे आपके जो आपका मेघालय है, त्रिपुरा है, मिजोरम है, यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास में कुछ पावर होती है कि ट्राइबल एरियाज जो है उनको वहाँ पे पार्लियामेंट की जो एक्ट है ना, जब नॉर्मली अप्लाई नहीं होते, लेकिन यहाँ पे कुछ मॉडिफिकेशन करके वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपका जो गवर्नर है वो एम्पावर्ड होता है कि कोई भी पार्लियामेंट का जो एक्ट है वहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहा, तो शेड्यूल एरिया वगैरह में ऐसी जगह पे वहाँ पे कुछ मॉडिफिकेशन साथ में कर सके। तो ये आपको थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पे मालूम होना चाहिए। आगे चलते हैं, इसमें ध्यान रखना एक्ट के मॉडिफिकेशन है जो ना पार्लियामेंट के, इसमें असम को छोड़ देना, बाकी एम ए टी एम में जो बाकी तीन स्टेट जो बचे ना वो यहाँ पे लागू होते हैं, ठीक है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा आपका अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven यहाँ पे देखिए, in the context of colonial legislative reform, यहाँ पे आपको चीज़ें देखनी है कि इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट जो 1904 में आया था ना, लॉर्ड कर्जन के टाइम पे जो आया था, इसमें आपको देखना है और थोड़ा ऊपर, हाँ ये देखिए इसमें है तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं, ऑप्शन यहाँ पे देखना है आपको, कोई स्टेटमेंट से आपका लगता है कि ये गलत है तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो इसमें देखिए कि लॉर्ड कर्जन के बारे में, अब एक तो आपको यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 था ना, इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक मालूम होना चाहिए, आपने पहले से कर रखा होगा। स्टेटमेंट रीड कीजिए, ऑप्शन को यहाँ से एलिमिनेट कीजिए, तो इसमें बताएगा कि it intend to introduce radical changes to five existing Indian universities, ठीक है। अब कुछ चेंजेस करना था, ये तो क्लियर था, कौन कौन सी में करेगा आपको और अच्छे से मालूम है तो आप वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। कौन कौन सी है, कलकत्ता की है, बॉम्बे की है, मद्रास की है, तीन तो ये है ही है। इसके अलावा आपका ये ध्यान रखना है लाहौर है और आपका इलाहाबाद है, यहाँ पे भी था, ठीक है। तो इन रीजन में भी आपका प्रेसिडेंट के पास में जो गवर्नर जनरल था ना उस टाइम पे, उसके पास में ये पावर आ रही थी कि भाई वहाँ पे ना कुछ चीज़ें चेंज की जा सकती हैं, ठीक है। ये है आपका सेकंड, आपका in envisages and enlargement of the function of the university. ये तो चीज़ था ही भाई कंट्रोल करना है, तो वहाँ पे यूनिवर्सिटी की जो फंक्शंस हैं उनको बढ़ाने की वहाँ पे बात हुई थी, ठीक है। इसके अलावा और दूसरी क्या थी कि जो यूनिवर्सिटी की जो सेनेट है ना, ठीक है, यूनिवर्सिटी की जो सीनेट थी उसकी साइज को हटाने की बात करी थी कि भाई उसका एडमिनिस्ट्रेटर जो है ना उनकी संख्या घटा दो वहाँ से। इसके अलावा वहाँ पे इलेक्शन जो है सीनेट के लिए उसको भी रेगुलेट कर दो। इसके अलावा वहाँ पे इस, जो आपका जो सिंडिकेट है उसको एक कानूनी रूप से रिकॉग्निशन करने की वहाँ पे बात करी गई थी। कॉलेज यूनिवर्सिटी जो है उनके कंडीशन जो है उनको और स्ट्रिक्ट कर दो एफिलिएशन देने की, ताकि कम यूनिवर्सिटीज़ और ओपन हो सके, कॉलेजेस और कम ओपन हो सके। इसके अलावा आपका जो यूनिवर्सिटी की टेरिटोरियल जो लिमिट जो है उनको डिफाइन वहाँ पे कर सके, ठीक है। इसके अलावा अब थर्ड स्टेटमेंट देखिए, it conferred power on the government to make changes to the regulations passed by the university senate. तो ये तो आपको सिंपल स्टेटमेंट लग रहा है कि हाँ भाई गवर्नमेंट जो है वो ऐसा कुछ कर सकती है, रेगुलेट कर सकती है यूनिवर्सिटी सीनेट वगैरह को।
ठीक है, कि यूनिवर्सिटी सीनेट जो कोई रेगुलेशंस लाएगी तो उसमें चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। एक पॉइंट और याद रखना, यहाँ पे पाँच लाख जो है आपका हर साल पाँच साल तक आपके यहाँ पे क्या है ग्रांट दी जाएगी, ऐसा कुछ यहाँ पे मेंशन भी था, ये ध्यान रखना। बस इसमें यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 में दो चीज़ें याद रखनी है मेनली, तो ये पांच यूनिवर्सिटी के नाम, पांच यूनिवर्सिटी, पाँच लाख, पाँच साल आपका, ये तीन चीज़ याद रखनी, ठीक है। पांच यूनिवर्सिटी जो थी इनका जो यूनिवर्सिटी जो है यहाँ पे कुछ चेंज लाना है, पाँच लाख पर एनम यहाँ पे ग्रांट देनी है, ये पाँच साल तक चलेगा, ठीक है। बाकी आप यहाँ से आप देख लीजिए, तीनों स्टेटमेंट यहाँ से आपके राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि who among the following has the authority to fix borrowing limit upon the security of the consolidated fund of India. ये आप सीधा से बता सकते हैं कि भाई कौन ऐसा कर सकता है। तो जब आप देखते हैं कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जब पैसा निकालना होता है ना, तो पार्लियामेंट की अप्रूवल चाहिए होती है, क्योंकि वहाँ पे आपको बिल लाना होता है, अप्रोप्रिएशन बिल वगैरह लाना होता है, ठीक है। तो अप्रोप्रिएशन बिल जो है आपका वही मेजोरिटी से पास होता है। तो आपको सिंपल सी चीज़ है कि जब कंसोलिडेटेड फंड है, अप्रोप्रिएशन बिल है, तो वहाँ पे पार्लियामेंट की बात होगी, प्रेसिडेंट की बात नहीं होगी, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। ये आपको यहाँ से पॉइंट मालूम होना चाहिए। और इसके अलावा आप अगला क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर नाइन पे, कि कौन कौन से फीचर है जो यहाँ पे दे रखे हैं और उसमें बताया है कि फेडरल नेचर जो है ना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, वो यहाँ पे बताता है। तो आप देखिए फेडरल में कौन कौन सी चीज़ें आएंगी। पहला है आपका सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन, तो सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन है तो सिंगल है तो ये तो आपका फेडरल वाला नेचर है ही नहीं ना। इसके अलावा आपका इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, तो इंडिपेंडेंट जुडिशरी तो होती है, ठीक है। रिजिडिटी ऑफ आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है तो ये फॉलो करवाएगा फेडरलिज्म को, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि कॉन्स्टिट्यूशन की रिजिडिटी जो है ये आपका फेडरल नेचर का एक तरीके से सिंबल है, इस तरीके प्रतीक है, ठीक है। और आपका क्या है कि आपका ऑल इंडिया सर्विसेज, ठीक है, तो ये आपका ऑल इंडिया सर्विसेज जो है ये इसमें है कि नहीं है। तो ऑल इंडिया सर्विसेज जो है आपका यूनिटरी है, क्योंकि all India services union control करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी नहीं होगा। तो ये आपको थोड़ा सा पॉइंट याद रखना है कि जुडिशरी की इंडिपेंडेंस, रिजिडिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, इसके अलावा अलग अलग जगह लेजिस्लेशन का काम, मतलब उसको बोलते हैं ड्यूल पॉलिटी, ठीक है, ड्यूल पॉलिटी ये है। ड्यूल पॉलिटी के अलावा आपका कौन सा है कि भाई आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना रिटर्न है, मतलब वहाँ पे आपका जो भी फेडरल से फेडरलिज्म से रिलेटेड जो भी कंसेप्ट बनाए गए हैं ना कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने, तो वो आपके रहेंगे, तो वो आपका फेडरल नेचर है रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन वाला। पावर का डिवीजन जो है, सेपरेशन ऑफ पावर जो है ये इसका पार्ट है। कॉन्स्टिट्यूशन आपका रिजिड है तो ये आप यहाँ पे दे रखा है, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन इसका पार्ट चलेगा। इंडिपेंडेंस की जुडिशरी और आपका बाइकैमरलिज्म, ये सब आपका फेडरल फीचर है। तो यूनिटरी में कौन सा होगा, यूनिटरी में इसके अपोजिट हो जाएगा कौन कौन सा, स्ट्रॉन्ग सेंटर। इसके अलावा यहाँ पे स्टेट जो है आपका खुद से दूर नहीं हो सकते, फेडरलिज्म से अलग नहीं हो सकते, ये है। कॉन्स्टिट्यूशन सिंगल है तो ये भी यहाँ पे चीज़ नहीं होगी। इसके अलावा क्योंकि ये यूनिटरी फीचर होगा, फेडरलिज्म वाला नहीं होगा। इसके अलावा ऑल इंडिया सर्विसेज, ये ध्यान रखना, ऑल इंडिया सर्विसेज जो है ये फेडरलिज्म का नेचर नहीं है, ये यूनिटरी वाला सिस्टम है, ठीक है। इसके अलावा इमरजेंसी है, ये भी यूनिटरी फीचर है। तो यूनिटरी में आप ध्यान रखें, स्ट्रॉन्ग सेंटर होना, स्टेट वहाँ पे अपने से सीड नहीं कर सकते, कॉन्स्टिट्यूशन सिंगल है, कॉन्स्टिट्यूशन की फ्लेक्सिबिलिटी है, और आपका ऑल इंडिया सर्विसेज वहाँ पे है जो इमरजेंसी के साथ में सिटीजनशिप जैसे प्रोविजन जो है ना, ये सिटीजनशिप है तो वो यूनियन ही दे सकता है, इमरजेंसी है वो यूनियन ही लगा सकती है, ऑल इंडिया सर्विसेज है वो यूनियन के लिए मेनली काम आती हैं, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा पॉइंट याद रखना है। कॉन्स्टिट्यूशन से एक पॉइंट याद रखना है, कॉन्स्टिट्यूशन की जो रिजिडिटी है ये आपका फेडरल है, जबकि आपका जो सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन है ये आपका यूनिटरी फीचर है। तो ये कुछ फीचर आपको पॉइंट यहाँ से याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आगे चले टेन पे, तो यहाँ पे आप देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, हाँ ये रहा, with respect to the right to information, RTI act 2005 की बात करिए, सिंपल सा आपको आता होगा कि आरटीआई एक्ट में क्या चलता है क्या नहीं चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसी कोई चीज़ें नई है नहीं जो आपसे यहाँ पे पुट की गई है। देख लीजिए आरटीआई में पहला है citizen can seek any information, तो ये ध्यान रखना आरटीआई जो है सिर्फ सिटीजन के लिए है, मतलब कोई फॉरेनर जो है ना यहाँ पे आके इन्फॉर्मेशन नहीं मांग सकता, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो सिटीजन जो है वो ही आपका आरटीआई यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। और दूसरी चीज़ ध्यान रखना, कोई इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ होती है ना, जो जिसकी आपको इन्फॉर्मेशन लेनी होती है, तो आप आपको आधार कार्ड वगैरह भी वहाँ पे देना होता है, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट पता होगा पहले से, ठीक है। बाकी यहाँ पे ये पॉइंट जो था फर्स्ट स्टेटमेंट का सिटीजन वाला, कि यही इन्फॉर्मेशन मांग सकते हैं, यही आपका यहाँ पे ज़रूरी है, ठीक है। एक दूसरी यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी वाली जो लैंग्वेज है ना, उसमें से कोई सी भी हो सकती है, ठीक है। या फिर आपका जो एरिया की ऑफिशियल लैंग्वेज है किसी स्टेट की, ठीक है, तो स्टेट की कोई लैंग्वेज वहाँ पे है तो उसमें भी यहाँ पे आपका आरटीआई लगाया जा सकता है, क्योंकि जिस जगह पे लगाई है वहाँ की लैंग्वेज वो होनी चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और कौन से सेक्शन में है तो ये ज़्यादा आपको देना नहीं है, बाकी सेक्शन एट वगैरह जो है ना, इसका सेक्शन एट है और सेक्शन नाइन है, वहाँ पे है कि भाई जो इंडियन सिटीजन जो है वो आपकी गवर्नमेंट से इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करने के लिए बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अगला ऑप्शन है आपका सेकंड, वो है आपका कि a person who want to receive any information under the RTI act can make a request in written only in Hindi English. तो ये तो आपको देख लिया यहाँ पे कि आपका हिंदी इंग्लिश की जरूरत नहीं है, रीजनल लैंग्वेज भी जो है ना ये चल सकता है। ये दो पॉइंट ही आपको ध्यान रखना है बस, फॉरेन फॉरेनर जो है वो इन्फॉर्मेशन नहीं मांग सकता, और दूसरा आपका रीजनल लैंग्वेज में भी इसको इन्फॉर्मेशन को आप मांग सकते हैं, ठीक है। एक दूसरी चीज़ है कि जो आप इन्फॉर्मेशन जो है ना उसको कौन सी को इन्फॉर्मेशन आपको एग्जेम्प्ट की गई है, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन आपकी यहाँ पे एग्जेम्प्ट की गई। तो मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ एक बार कि कौन कौन सी एग्जेम्प्टेड है, तो आप वो देखिए।
एक तो है आपका कि आपका सोवरेंटी प्लस इंटीग्रिटी, कोई खतरा ना हो, ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं डिस्क्लोज की जा सकती, ठीक है। तो इंटीग्रिटी सोवरेंटी का खतरा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आपका जो कोर्ट ऑफ लॉ है ना, कोर्ट ऑफ लॉ ने उसको फॉरवर्ड कर दिया गया कि ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है, जैसे डिफेंस फोर्सेज वगैरह की है, ऐसी इन्फॉर्मेशन जो आपको नहीं मिल सकती। इसके अलावा कोई कॉन्फिडेंस वाली कोई चीज़ होती है ना, जिससे हमने फॉरेन गवर्नमेंट से ये वादा किया है कि हम आपकी इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं करेंगे, तो हम उसको आरटीआई में भी नहीं देते, ठीक है। तो ये आपको सिंपल चीज़ ही, तो आपको वहाँ से अंदाज़ लग जाएगा ऑप्शन से। इसके अलावा आपका जो लाइफ और फिजिकल सेफ्टी जो है पर्सनस की, ठीक है, उसको यदि थ्रेट है तो वहाँ पे भी आरटीआई आपका नहीं लगता। तो ठीक है, तो लाइफ आपका जो है, लाइफ और आपकी उसकी जो आइडेंटिटी है, ऐसी इन्फॉर्मेशन से एसोसिएटेड आपकी इन्फॉर्मेशन जो है, ऐसे पॉइंट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो भी डिस्क्लोज नहीं की जा सकती। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे, वो आप देखिए एक बार क्वेश्चन रीड कीजिए, ऑप्शन देखिए यहाँ पे। In the context of temple entry movement, history का क्वेश्चन है, टेम्पल एंट्री मूवमेंट आप अच्छे से पढ़े हुए हैं, यहाँ पे देख लीजिए किस किस ने स्टार्ट किया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछा है कि it was started under the guidance of doctor B R Ambedkar, ठीक है। तो ये टेम्पल एंट्री आपका जो मूवमेंट है ये कहाँ पे था, ये आपने पहले वो सुना होगा साउथ वाला, लेकिन एक नॉर्थ वाला नया उन्होंने क्वेश्चन ढूंढ ढांड के बनाया है, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि ये आपका भीमराव अंबेडकर वाला जो था, एक नाम है उसका, मैं आपको अभी इसमें लिख के देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपका एक नाम था जो आपका कालाराम टेम्पल एंट्री मूवमेंट था, कालाराम टेम्पल एंट्री मूवमेंट, ठीक है, ये था। ये कब हुआ था? ये आपका मार्च 1930 की बात है, ठीक है, यहाँ पे हुआ था। और यहाँ पे अब हुआ था तो बी आर अंबेडकर जो है इससे एसोसिएटेड है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये है। तो आपका फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ से देखना है, Mahatma Gandhi urged depressed class to withdraw from Kalaram temple satyagraha, ठीक है। तो यह ऐसा है क्या कि यहाँ पे अर्ज किया हो, तो यहाँ पे देखना यंग इंडिया जो आपका जो पब्लिकेशन था ना गांधी जी का, तो उसमें इन्होंने ये जो टेम्पल एंट्री सत्याग्रह जो था ना, तो यहाँ से डिप्रेस क्लास जो थी उनको मना किया था कि आप ऐसे मूवमेंट जो है ना उसमें एंट्री ना करें। तो आपका महात्मा गांधी वाला पॉइंट और लिख लें, ठीक है, कि महात्मा गांधी इससे ना खुश नहीं थे, ठीक है, नॉट हैप्पी, ये पॉइंट आप लिख लें। तो इसमें सपोर्ट भी नॉट सपोर्ट, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा है थर्ड आपका कि satyagraha was not successful in the objective of gaining entry to temple. अब देखिए जब गांधी जी ने उसको डिनाई कर दिया तो ये सक्सेसफुल नहीं होगा, तो नो सक्सेस, ठीक। यहाँ से आपका ये तीनों ऑप्शन आपके यहाँ से स्टेटमेंट राइट हो जाएंगे। अब इसमें बात करते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। देखिए कंसिडर करना आपको कौन कौन से स्टेटमेंट इसमें दे रखे हैं इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में। इंटर स्टेट काउंसिल आपने पहले पढ़ रखा होगा, ठीक है, आपका आर्टिकल जो है 263 उसके अंदर ये काम करती है, तो यहाँ पे नई चीज़ कोई है ही नहीं, ठीक है। तो 263 में आपकी प्रोविजन है कि भाई इंटर स्टेट काउंसिल बनाई जाएगी जब जरूरत होगी, जब ये नहीं परमानेंट नहीं है, इसका मतलब ये नॉट परमानेंट, ठीक है, जब जरूरत होगी, नीड बेसिस होगी कि भाई पब्लिक इंटरेस्ट की कोई बात है तो वहाँ पे प्रेसिडेंट जो है इस चीज़ को बनाएगा। ठीक है, और ये क्या काम करेगी, डिस्प्यूट वगैरह जो है उनमें इंक्वायरी वगैरह का जो काम है उसमें ये काम करेगी यदि स्टेट के बीच में कोई मैटर फंस रहा है तो। इसके अलावा इन्वेस्टिगेट कर सकती है, ठीक है, इन्वेस्टिगेट है आपका, डिस्कस कर सकती है मैटर को स्टेट और यूनियन या दो स्टेट के बीच में। ठीक है, इसके अलावा आपका ये रिकमेंडेशन भी दे सकती है, लेकिन इसकी जो रिकमेंडेशन है ये आपकी बाइंडिंग नहीं होती है। ठीक है, तो ये जो प्रेसिडेंट है ये कोई ऑर्डर वगैरह पास करके ऐसी काउंसिल बनाएगा और उसकी रिकमेंडेशन जो है ना आपकी जो है बाइंडिंग नहीं होगी। तो ये भी आप ध्यान रखें कि बाई प्रेसिडेंशियल ऑर्डर। ठीक है, तो इसको कोई एक्ट वगैरह या फिर आपका पार्लियामेंट को ऐसा कानून बना के लाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये आपका बाई ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंट ये बन जाती है। ठीक है, इसके अलावा आपका कोई लीगल या नॉन लीगल आपकी जो कंट्रोवर्सी जो होती है ना उसको भी ये डील कर सकती है, लेकिन इसका फंक्शन जो है एडवाइजरी है, तो ये आपकी पॉइंट याद यहाँ से रखना है। तो ये एक पॉइंट और लिख लें, लीगल या फिर आपका जो नॉन लीगल जो आपके मैटर्स होते हैं इनके में भी ये काम कर सकती है। तो अब यहाँ से स्टेटमेंट आप देखिए, स्टेटमेंट से आप आराम से अंदाज़ लगा सकते हैं कि कैसी चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं। तो ये देखिए, the council has the duty of inquiry into advisory, ये है आपका may have arisen between state. ठीक है, तो ये आपका यहाँ से बनता है ऑप्शन कि भाई हाँ ये ऐसा होता होगा। और इसके अलावा आपका आ, ये है सेकंड पार्लियामेंट बाई लॉ, तो पार्लियामेंट ने आपको ये भी देखा कि प्रेसिडेंट जो ऑर्डर से बनाती है। इसके अलावा recommendation council are only advisory, तो ओनली यहाँ पे है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये स्टेटमेंट गलत होगा। ओनली वाले को ज़्यादातर अपन इसको ओनली वाले को थोड़ा एक्सट्रीम मान के डिलीट कर देते हैं, लेकिन ये एडवाइजरी ही है। ठीक है, तो ये अच्छा क्वेश्चन बनाया है, मतलब जो कन्वेंशनली दे रहे हैं तो या उनको यदि फैक्ट अच्छे से मालूम है तो यहाँ से वो राइट कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका थर्ड वाला ऑप्शन भी राइट है और सेकंड वाला यहाँ से गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा याद रखना चाहिए था कि ये परमानेंट नहीं है, प्रेसिडेंट ऑर्डर से बनाता है, इसमें इंक्वायरी कर सकती है, इन्वेस्टिगेट कर सकती है, ऑर्डर से बनाई जाती है, लीगल नॉन लीगल मैटर में भी ये काम करती है। ये पॉइंट यहाँ से आपको क्लियर करना था। थर्टीन क्वेश्चन आपका ये देख लीजिए कि पीजेंट मूवमेंट जो है इसके आपको मैच करना है कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन से हुए थे। तो स्टेटमेंट के बेसिस में आपको पूछा है कि कितने पेयर सही हैं, वन टू थ्री फोर सिंपल से पेयर है। अब यहाँ पे देखिए कौन से आपको सिंपली यहाँ से लग रहे हैं। ठीक है, तो वो देखिए पहला है आपका इंडियन पीजेंट इंस्टीट्यूट। तो इंडियन पीजेंट इंस्टीट्यूट ये आपका देखिए गुंटूर जो था ना, गुंटूर, यहाँ पे आपका इंडियन पीजेंट इंस्टीट्यूट ये ओपन किया गया था। तो इसको किसने किया, एनजी रंगा ने। ठीक है, ये चीज़ है। इसके अलावा आपका एक आपका जो उड़ीसा वाला जो पार्ट है ना, वहाँ पे है आपका उत्कल रीजन में ही आपका उत्कल प्रोविंशियल किसान सभा, उत्कल प्रोविंशियल किसान सभा ये भी था। तो ये उड़ीसा वाले कोस्ट पे था। ये कब था आपका, वही नाइनटीन थर्टी थर्टी फाइव के आसपास में चल रहे थे। इसका नाम याद रखना आप, इसका है मालती चौधरी, मालती चौधरी।
ठीक है। और इसका काम क्या था कि यही था बस किसानों के लिए आपका जो प्रोविंशियल आपकी जो कांग्रेस कमेटी जो होती है वहाँ पे पार्ट इसमें लेना था। तो बस आपको एक लोकेशन याद रखनी है कि इसमें कौन पार्ट ले रहा था, ठीक है। इसके अलावा आपका एक था जो नेशनल एन टी यू एफ जिसको बोलते हैं ना, नेशनल ट्रेड यूनियन वाला जो बात था, national trade union federation, union federation, इसमें काफ़ी सारे लोग थे, तो लोगों के बारे में आपको मालूम है। तो ये भी आपका वही ट्वेंटीज़ के आसपास बात चल रही थी। तो इसमें आपका एक तो एन एम जोशी प्लस आपका वी वी गिरी, वी वी गिरी सोच के आपको याद आ रहा होगा कुछ चीज़, ठीक है, वी वी गिरी। इसके अलावा आपका बी शिवराव, ये लोग इसमें जो पार्ट थे, ठीक है। और उन्होंने बाद में इसमें जो स्प्लिट हुआ किसमें से, all India trade union Congress में थे, तो इन्होंने ये एन टी यू एफ बनाया, ठीक है। तो ये आपको एक पॉइंट लिख लेना, A I T U C, A I T U C से बना ये, ठीक है, तो इसका पार्ट है, ठीक है, ये चीज़ है। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। इसके अलावा आपका एक है आपका जो आपके अंबेडकर जी थे, उन्होंने 1935-36 के आसपास में एक लेबर पार्टी भी बनाई थी, ठीक है। तो आपका बी आर अंबेडकर का भी लिख लो, अंबेडकर का, ठीक है, लेबर पार्टी। और लेबर पार्टी कौन सी थी वो, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, ठीक है। और ये इसका थर्टी फाइव थर्टी सिक्स की बात है, थर्टी फाइव थर्टी सिक्स होगा शायद ना, थर्टी सिक्स के आसपास में ये पार्टी बनाई थी, ठीक है। और इसने कुछ प्रोग्राम भी बनाए थे जो अगले साल दो, दो साल में यहाँ पे रिपोर्ट वगैरह आई थी। ये कुछ चीज़ थी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए थी, ठीक है। भाई यहाँ से आप देख लीजिए कौन सा राइट है, इंडियन पीजेंट इंस्टीट्यूट गुंटूर वाले रीजन से आपको लिंक करना है, एन जी रंगा, ठीक है। उत्कल प्रोविंशियल किसान ये मालती चौधरी है। इसके अलावा एन टी यू एफ है, एन टी यू एफ में एन एम जोशी है क्या, तो एन एम जोशी यहाँ पे, एन एम जोशी है, वी वी गिरी है और ये शिवराव है, तो ये यहाँ पे है, ठीक है। तो आपका फोर्थ आपका इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, ये एम एन रॉय का नहीं है, अभी देखा हमने यहाँ पे बी आर अम्बेडकर का है। तो यहाँ से तीन ऑप्शन को राइट कर लें, तीन पेयर, एक पेयर को हटा दें तो तीन पेयर वाला आपको ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए आप क्वेश्चन नंबर है आपका फोर्टीन, फोर्टीन में है आपका कि वही पूछा है कि आपका नाइनटीन सेंचुरी में क्या क्या चल रहा था, तो वो आपसे यहाँ पे चीज़ पूछी है। तो देखिए with respect to the land revenue system during the British rule of India nineteen century consider करना है, दो स्टेटमेंट ये आपको यहाँ पे दे रखे हैं और आपको पूछा है कि कौन सी चीज़ यहाँ पे चल रही थी। तो इसमें कहा है कि maximum area during British rule was under the permanent, तो परमानेंट के अंदर नहीं था ये आपका जो आ, वो था ना महलवारी वाला सिस्टम जो था, ठीक है, शायद उसके अंदर ये था, ठीक है, तो यहाँ पे था, लेकिन परमानेंट सेटलमेंट में ये नहीं था, ठीक है। नहीं यहाँ देखिए एक महलवारी यहाँ पे था और आपका परमानेंट सेटलमेंट बिहार और वेस्ट यूपी वाला रीजन था, और एक आपका रैयत वाली था, ठीक है, रैयतवारी, ये वाला जो रीजन था ना साउथ वाला, ये ज़्यादा था, महलवारी कम था। तो यहाँ पे लगभग आधा इंडिया इसमें आ रहा था, इक्यावन परसेंट के आसपास आ रहा था, ये था, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। यहाँ पे शायद उन्नीस परसेंट था और यहाँ पे कुछ अभी उन्नीस है तो ये आपका इकतीस परसेंट बचेगा, तो यहाँ पे ये पचास हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा था। तो सबसे कम आपका इसमें था परमानेंट सेटल वाले में था, ठीक है, जो आपका बंगाल बिहार उड़ीसा वाला रीजन था। और इसके अलावा इसमें ध्यान रखना आपका जो ये था ना कि क्या बोलते हैं उसको, अभी जो यहाँ पे था परमानेंट सेटलमेंट, इसमें वेस्ट यूपी बिहार और उड़ीसा वाला रीजन तो था, लेकिन एक रीजन यहाँ से भी था, कर्नाटक वाले रीजन से, ठीक है। तो यहाँ वाला पार्ट पे भी कॉर्नवालिस ने नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टी थ्री में परमानेंट सेटलमेंट लगाया था। जबकि आपका रोहित वाली रोहितवारी जो है ये आपका साउथ में है, ये जब लागू किया गया था आपका 1820 के आसपास में, 1820-21 के आसपास में, ठीक है, इसका डेट आप देख लेना। लेकिन जब इसमें एक पार्ट साउथ इंडिया तो इसमें था, मद्रास बॉम्बे वगैरह, लेकिन एक पार्ट इसका असम का भी था, मतलब असम में भी यही चल रहा था। इसमें बस आपका परमानेंट में रोहितवारी में आपको यही ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि भाई कौन से रीजन में क्या वहाँ पे ज़्यादा था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका चल जाएगा, मद्रास में इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था और यहाँ पे रैत जो है मतलब किसान जो है वो खुद यहाँ पे पे करेंगे टैक्स वगैरह जो है वो, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट और देख लीजिए under the Ryotwari system there was no provision for an appeal to the court law against over assessment. तो ये तो सिंपल चीज़ है, ओवर असेसमेंट के लिए उन्होंने अपील का इतना कोई सिस्टम वहाँ पे छोड़ा ही नहीं था, ठीक है। तो रैयत जो है उसमें पहले डिसाइड कर देंगे कि किसानों से ही हम वसूलेंगे, तो हर किसान वहाँ पे कहाँ जा पाएगा उस चीज़ के लिए। तो ये आपका रजिस्टर्ड होल्डर थे लैंड के किसान जो थे, और उनको यहाँ पे ऐसा कोई सिस्टम यहाँ पे नहीं दिया गया था। एक तो यहाँ पे एक तो ओवर असेसमेंट जो था, इसमें आप देख लीजिए, एक तो ओवर असेसमेंट जो था ये ज़्यादा था, मतलब ये बहुत खतरनाक चीज़ थी यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे कोई नो अपील, अपील का भी यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं था, ठीक है। ये हो गया आपका। अब चले क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में क्या आपसे पूछा है, ठीक है। तो ये आपको देखना है। अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखना, ये जो आपका महलवारी था ना, किसने हाल्ट मैकेंजी वगैरह जो थे उन्होंने इसको स्टार्ट किया था, ये अठारह सौ बाईस के आसपास किया था, ठीक है। जबकि आपका ये हेक्टर मुनरो वगैरह है ना, इन्होंने किया था शायद, ठीक है। और ये आपका जो है विलियम विलियम बेंटिक जो है, विलियम बेंटिक ने ये किया था, हेक्टर मुनरो ने ये किया था रोहितवारी वाला, और आपका जो कॉर्नवालिस है इसने ये कर दिया था परमानेंट सेटलमेंट। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए था। और इसमें यही आपको ये तीस परसेंट है, फिर ये इक्यावन है, परसेंटेज का थोड़ा सा मेरे से मिस होता ही है, आप थोड़ा ध्यान रखना कि ये उन्नीस है तो ये फिफ्टी वन है तो ये आपका थर्टी है। लोग ध्यान रखना है। मैकेंजी जो है, हॉल्ट मैकेंजी आपका विलियम बेंटिक है, ये आपके यहाँ पे है अठारह सौ इक्कीस बाईस में, ठीक है, अठारह सौ बाईस वाले में। और इसके अलावा नीचे वाला जो है आपका हेक्टर मुनरो ने किया था, ये आपका कॉर्नवालिस ने किया था। अब चलते हैं फिफ्टी नंबर क्वेश्चन पे, इसमें क्या पूछा है आपसे, इसमें आप देखिए कि कौन सी चीज़ यहाँ पे हाँ ये देखिए कि with reference to the power of parliament पूछा है, parliament can alter the boundary of existing state without their consent. तो ये देखिए उसकी कंसेंट की जरूरत नहीं है। हाँ, बिल जो है प्रेसिडेंट उनसे देता है कि भाई आपको कोई एतराज़ हो तो बताइए, बाकी ऐसा कोई सिस्टम है नहीं कि उनसे पूछे कि आपको पूछ के ही वो चीज़ की जाएगी, ठीक है, कि उनकी कंसेंट से ही किया जाएगा, ऐसा कुछ है नहीं। तो स्टेटमेंट आपका राइट है। सेकंड आपका it required a constitutional amendment under 368। तो आपको सीधा कहा गया आर्टिकल 4 में कि आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 के अंदर कोई भी अमेंडमेंट होगा ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में तो होगा, लेकिन वो आर्टिकल जो आपका 368 के अंदर मेंशन जो तरीका है ना उसके बेसिस पे वो नहीं होगा। तो यहाँ से ये आप सिंपल सा हटा सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट हटा दीजिए, फर्स्ट वाला बचेगा, यहाँ से आपका ऑप्शन आ जाएगा। 16 है with reference to the amendment procedure of the Indian constitution. इसमें देखिए ये भी सिंपल है आपका कि इसमें पूछा क्या है, आप देखिए एक पूछा है थ्री सिक्सटी एट में ये चीज़ मेंशन है, पूछा है कि ये private member can introduce a bill to amend the constitution without the prior permission the president. अब ऐसा होता है क्या कि मतलब कर सकता है, तो प्राइवेट मेंबर कौन होता है, जो आपका मिनिस्टर है ना उसके अलावा जितने भी आपके लोग जो है एमपी जो है, ठीक है, एमपी नॉट मिनिस्टर, ये होता है प्राइवेट। क्योंकि गवर्नमेंट क्या होता है, गवर्नमेंट आपका जो मिनिस्टर जो लाते हैं ना, ठीक है, वो आपके होते हैं गवर्नमेंट बिल, ठीक है। तो ये आपका प्राइवेट मेंबर बिल जो है ये इंट्रोड्यूस हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि उसके लिए आपको प्रेसिडेंट की प्रायर रिक्वायर वहाँ पे जो परमिशन जरूरत नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट बिल है ना ये तो एक तरीके से परमिशन से होता है, ठीक है, प्रेसिडेंट की परमिशन से होता है। जबकि एमपी वगैरह आप ये नहीं सोचे कि मतलब गवर्नमेंट का नहीं है तो परमिशन की जरूरत पड़ेगी, यहाँ पे प्राइवेट मेंबर के लिए परमिशन की जरूरत नहीं होती। इसके अलावा यहाँ पे एक और ध्यान रखना कि आपका जो इसमें अगला स्टेटमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल में कि आपका होल्डिंग जॉइंट सिटिंग, तो आपका जॉइंट सिटिंग 108 आर्टिकल के अंदर है ना, तो वो कंपलसरी नहीं होती है, आपको अच्छे से मालूम है कि वो जब आपका ऑर्डिनरी बिल जो होता है ना तो वहाँ पे जॉइंट सिटिंग हो सकती है डेडलॉक कंडीशन में, ठीक है, कि कोई बिल को रखे बैठा है मतलब सस्पेंड कर रखा है उसने, तो उस टाइम पे ज़रूरत होती है, बाकी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट वगैरह में वो ज़रूरत होती नहीं है। तो यहाँ से ये आपका सेकंड वाला ऑप्शन है, ये भी आपका राइट है और फर्स्ट वाला भी राइट है, ठीक है। आगे चले क्वेश्चन नंबर 17 में, क्योंकि अपन 20 क्वेश्चन इसमें कर लेंगे तो रिमेनिंग क्वेश्चन हम अगले पार्ट में कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि इस हिसाब से वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो इसको आप यहीं देखते हैं 17 क्वेश्चन को कि पूछा है कि कौन इसमें जो चीज़ें हैं आपकी वो है कि according to the constitution foreigners are not protected, तो उनके लिए नहीं है। तो एक आपका आर्टिकल ध्यान रखिए, आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, ये जो है ना आपका ये इंडियंस के लिए है, ठीक है, ये इंडियंस के लिए, बाकी सारे आपके जो है ना वो आपके बाहर वाले लोगों के लिए भी अलाउड होते हैं। आपसे पूछा right against discrimination on ground of religion, race, caste, sex, sex वाला जो है ये आपको ध्यान रखना है, आर्टिकल कौन सा है, 15 है, तो ये आपका इंडियन के लिए है। तो आपसे पूछा फॉरेनर को नहीं प्रोटेक्टेड है, तो सही है, पहला प्रोटेक्टेड नहीं है, ठीक है। इसके अलावा right to freedom of speech and expression, ये भी इंडियन के लिए है, फॉरेनर्स के लिए नहीं है। फिर आपका राइट टू लाइफ है, ये सबके लिए है, तो ये आप अलाउड है। जबकि आपका कल्चरल राइट ये भी इंडियंस के लिए ही है, बाहर वालों के लिए नहीं है। तो बस आप आर्टिकल याद रखें, आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, लास्ट के 3 और ऊपर वाले 2।
ठीक है, एटीन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। In the context of formation of political organisation, इनसे आपको देखना है कौन कौन से टाइम पे ये चीज़ें चली थी। अब देखिए अचानक से तो ये चीज़ आपको आनी चाहिए, बस आपको ध्यान रखना है कि कैसे ये चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए। अच्छा एक चीज़ और, ऊपर वाला जो क्वेश्चन था ना उसमें और कोई चीज़ है ना कि भाई इंडियंस को ही अलाउ है, तो वो आपको एक तो सिंपल सा बताया कि राइट टू वोट वाला सिस्टम जो है ना, right to vote in election, आपका लोकसभा हो चाहे आपका स्टेट की लेजिस्लेचर हो, वहाँ पे इंडियंस को ही है। इसके अलावा आपका एमपी वगैरह या एमएलए वगैरह बनने का कंटेस्ट करने के लिए आपको सिटीजन होना ज़रूरी है। ठीक है, ये भी आपको पॉइंट मालूम है। इसके अलावा आपका पब्लिक ऑफिस होल्ड करने के लिए, पब्लिक होल्ड ऑफिस करने के लिए जो आपका जैसे कौन कौन सी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, इसके अलावा वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए है, सुप्रीम कोर्ट की जज बनने के लिए, हाई कोर्ट की जज बनने के लिए है। ठीक है, ये चार चीज़ें हैं। इसके अलावा आपका गवर्नर बनने के लिए है स्टेट का, स्टेट के गवर्नर के अलावा और कौन सी चीज़ें आपको जो ज़रूरी होती है, जैसे आपका अटॉर्नी जनरल है और आपका एडवोकेट जनरल है, तो इनके बनने के लिए आपको सिटीजन होना ज़रूरी है। ठीक है, बाकी और चीज़ें होती है जो जैसे काफ़ी सारे ऐसे कमीशन वगैरह होते हैं, उसमें आपका जो आपके कहते हैं ना एक्सपीरियंस लोग जो होते हैं वहाँ पे चीज़ें चल जाती है, लेकिन ये जो ऑफिस जो है यहाँ पे तो आपका सिटीजन होना ज़रूरी ही है। बाकी एम पी एम एल ए वाला यहाँ पे प्रोविजन आ ही गया। ठीक है, एम पी एम एल ए वाला आ गया। इसके अलावा आपका कंटेस्ट करने के लिए वोट को और आपका राइट टू वोट, इनमें सिटीजन होना ही ज़रूरी है। एक प्रीलिम्स पी वाई क्यू prelims का एक क्वेश्चन भी था कि उसमें कंडीशन दी हुई थी सिटीजन होना चाहिए, और दूसरा दिया हुआ था कि मतलब एज दे रखी थी और सिटीजन होना ज़रूरी है। ठीक है, इसके अलावा आपको अगले क्वेश्चन पे चलना है, क्वेश्चन नंबर एटीन पे। क्वेश्चन नंबर एटीन में आपको देखना है कि एटीन में क्या बात करी गई है। एटीन में आप देखिए कि in the context of formation of political organisation तीन दिया है, मद्रास महाजन सभा, इसके अलावा आपका दे रखा है बॉम्बे प्रेसिडेंट एसोसिएशन और ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। ठीक है, तो मद्रास महाजन सभा है ना, ये तो आपका एटीन सेवेंटीज़ के आसपास की बात है, एटीन सिक्सटीज़ के लास्ट में ये काम चल रहा था, इसको सबसे पीछे रखें। ठीक है, और आपका है बॉम्बे, अच्छा हाँ, बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। ठीक है, तो इसमें आपका बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन जो है ये महाराष्ट्र, मतलब इसको ऐसे सीक्वेंस याद रखते हैं, पहले कलकत्ता में काम चल रहा था, ठीक है, फिर आपका मद्रास में चला, नीचे गए, फिर वापस आप बॉम्बे में आए, इस तरह से इसको याद रखते हैं। ठीक है, तो कलकत्ता वगैरह जो चल रहे थे ना वो आपके सबसे पहले चल रहे थे। तो ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन जो था ना ये कलकत्ता में था, तो ये सबसे पहले आएगा। ठीक है, थ्री आएगा। फिर आपका मद्रास गए तो मद्रास वाला फिर आएगा इसके बाद में, फिर आपका है बॉम्बे में गए तो आपका फिर बॉम्बे आएगा। तो थ्री वन टू ये वाला सिस्टम आपको पता होना चाहिए। बाकी इसकी बात करें कि किसने बनाया किसने नहीं बनाया, तो आपने आपके उसमें नोट्स में आपने देख रखा होगा, तो बस आपको ये ट्रिक यहाँ से याद आ जाए तो आपका बेहतर वहाँ पे काम हो सकता है। बाकी अठारह सौ इक्यावन के आसपास में आपका ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन बना था। ठीक है, राधाकांत देव वगैरह जो थे इन्होंने काम किया था। और इसके अलावा आपका देवेंद्र नाथ टैगोर जो थे इसके सेक्रेटरी थे, देवेंद्र नाथ टैगोर इसके सेक्रेटरी थे। ठीक है, जबकि राधाकांत देव जो इसके प्रेसिडेंट थे। ठीक है, इसके अलावा आपका जो मद्रास महाजन थी वो आपका एटीन एटी फोर, मैंने एटीन सिक्सटी बोला लेकिन हाँ वो लास्ट वाला टाइम है, एटीन एटी फोर में ये फाउंड की गई थी। वी राघवाचारी वगैरह जो थे, सुब्रमण्यम अय्यर आपका पी आनंद चार्लू, ठीक है, तो तीन लोग थे, इन्होंने इसको बनाया था। और इसका काम क्या था कि फोकस करना था नॉन ऑफिशियल इंटेलिजेंस स्प्रेड करने के लिए मद्रास वाले रीजन में। इसके अलावा आपका जो एटीन एटी फाइव में, मतलब इसके अगली साल एटीन एटी फाइव, ठीक है, यहाँ पे क्या चलता था, इस टाइम कांग्रेस भी बनी थी और आपका बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन भी बना था। ये किसने किया था यहाँ के, देखो इन रीजन वाले जो लोग हैं ना उनको याद रखना, राधाकांत देव है, ये लोग इधर है, और आपका आपका देवनाथ टैगोर है, ये कलकत्ता वगैरह रीजन से बिलोंग करता है। पी राघवाचारी है और आपका आनंद पी आनंद चार्लू है, पी राघवाचारी है, ये जो लोग हैं ना, बी सुब्रमण्यम, ये आपके मद्रास वाले, जबकि वेस्ट वाले जो है ना, बंगाल वाले, ये बॉम्बे वाले, इनके नाम याद रखना आप कौन कौन से हैं कि आपका नौरोजी है, ठीक है, इसका आपके अलावा तैयब जी है, ठीक है, फिरोज शाह मेहता है, और आपका के टी तेलांग है, के टी तेलांग। बस इसको याद रखना आपको, इसको बॉम्बे में याद रखना है, बॉम्बे साइड रीजन में, तेलांग को तेलंगाना वगैरह में नहीं लेके जाना है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन तो ऑप्शन पहले हो ही गया, बस आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपका है with reference to national emergency, emergency की बात है, ये क्वेश्चन आपको मेरे से बेहतर आता होगा, ठीक है, क्योंकि मैं इमरजेंसी को ज़्यादा पढ़ा नहीं हूँ, ठीक है। वो ऑप्शन आता है जो उस टाइम सॉल्व कर लेते हैं उसको, बाकी ज़्यादा इसमें दिमाग में लगाता नहीं, ठीक है। कहा है there is no maximum limit period prescribe for इस ऑपरेशन, नेशनल इमरजेंसी की बात है, ठीक है, प्रेसिडेंट रूल की बात नहीं है, तो 352 के अंदर ये काम चल रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ है क्या कि मतलब कोई एक आपकी मैक्सिमम लिमिट नहीं है, तो आपका जो गवर्नर रूल है ना 356 के अंदर, वहाँ पे छः छः महीने के लिए आपका तीन साल तक मैक्सिमम लग सकता है, जबकि नेशनल इमरजेंसी जो है ना इसकी कोई लिमिट नहीं है, कितना भी बढ़ा सकती है इसको गवर्नमेंट, ठीक है। और इसके अलावा सेकंड ऑप्शन आपका कि resolution for discontinuation of the emergency should be pass by both the houses. अब डिसकंटिन्यू करना है तो इस दोनों हाउस थोड़ी है, मतलब मिनिमम लोग जो है वो भी यहाँ पे बैठ के इसको पास कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लोकसभा ने यदि सीधा सा इसको पास कर दिया तो वही यहाँ पे पर्याप्त होता है इसको करने के लिए, ठीक है। तो प्रेसिडेंट जो है किसी भी टाइम पे इसको हटा सकता है यहाँ से, और इसके लिए आपको पार्लियामेंट्री अप्रूवल की भी जरूरत नहीं होती, मतलब प्रेसिडेंट जो है ये खुद से सेल्फ हटा सकता है, रिमूव, और रिमूव को क्या बोलते हैं इसको, रिवोक, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा आपका जब यदि इसको लाए हैं ना, तो लाए हैं तो उस टाइम पे इसके पास करना होता है दोनों हाउसेज में, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट वहाँ पे पता होगा, सिंपल सा है, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। और ये आपकी किसमें कहा गया था, ये आपका फोर्टी फोर सी ए जो था कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1978 का, उसमें कहा गया था, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से पॉइंट हो जाएगा। और, और तो इतना ही इसमें करना है, बाकी सिंपल सा क्वेश्चन था, एक ट्वेंटी क्वेश्चन करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे, और ये ट्वेंटी वन भी कर लेंगे, ठीक है। इसके अलावा ट्वेंटी है with reference to provision of Indian citizenship. इसमें देखिए क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है, सीधा आप यहाँ से समझ सकते हैं। सिटीजनशिप आपका आर्टिकल पाँच से ग्यारह में बात करता है, और पाँच से ग्यारह में इसके अलावा आपका और क्या चीज़ आपके सिटीजनशिप के बारे में जानते हैं कि कब से नाइनटीन फिफ्टी जो था जनवरी का छब्बीस छब्बीस जनवरी आपका नाइनटीन फिफ्टी से जो लोग इंडिया में रह रहे हैं, ठीक है, वो लोग यहाँ के सिटीजन माने जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, तो ऑप्शन आप देखिए, constitution of India only identify the person who became citizen of India पंद्रह अगस्त। तो पंद्रह अगस्त की बात नहीं है, जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ नाइनटीन फिफ्टी में तब से ये बात चलती है, ठीक है। तो ये आप पता होना चाहिए, स्पेशल ये केस याद रखें ये डेट आ जाती है पंद्रह अगस्त से कि बोले आज़ाद होते ही हो जाएंगे, तो अच्छे से पढ़ रखा है जब तो आपको पता है कि भाई नाइनटीन फिफ्टी के आसपास कुछ चल रहा था, तो ये तो नहीं होगा फोर्टी सेवन तो, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपका है कि parliament has the power to enact a law to deal with acquisition और लॉस ऑफ सिटीजनशिप, ठीक है। तो एक्विजिशन किस तरह से कर सकता है, कर नहीं कर सकता, वहाँ पे आपको ये मालूम है, ठीक है, कि किस तरह से यहाँ पे चीज़ें होंगी। तो पार्लियामेंट को पावर है, तो आपका शायद आर्टिकल इलेवन है मेरे हिसाब से, या इलेवन टेन है, जो भी है, अब एक बार देख लेना कि टेन में है, पार्लियामेंट कोई रूल बना सकती है, ठीक है। पार्लियामेंट जो है कोई भी कानून पास कर सकती है कुछ किसी भी मैटर के लिए जो सिटीजनशिप से रिलेटेड है, ठीक है। तो इसके बाद में पार्लियामेंट ने नाइनटीन फिफ्टी फाइव में आपका सिटीजनशिप एक्ट लेके आए थे, ठीक है, और उसको बार बार अमेंड कर दिया गया। तो ऐसा स्टेटमेंट नहीं बने ना कि अमेंड नहीं किया गया, तो आप ध्यान रखना भैया कि अमेंड भी इसको कर दिया गया है पहले भी, कई बार कर चुके हैं इसको मतलब, है ना। तो आपको पॉइंट यहाँ से पता होना चाहिए। इसके अलावा ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको आप देख लीजिए, लास्ट क्वेश्चन है, फिर हम नेक्स्ट सेशन में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और एक घंटा मैं इस वीडियो को करवाना चाह रहा था यहाँ पे, लेकिन ये नहीं हो पाएगा, शायद कम ही रहा होगा टाइम, तो इसमें अभी देखेंगे, अभी मैंने देखा नहीं इसको। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, he proclaim the rationalism in our, लोगों को देखिए कौन कौन है, अक्षय कुमार दत्त है, केशव चंद्र सेन है, देवेंद्रनाथ टैगोर है, बंकिम चंद्र चटर्जी है, ठीक है। अब इसमें और देखिए क्या क्या बोला है इसने कि प्रोक्लेम किया रैशनलिज्म, ठीक है, तो रैशनलिज्म की बात करेंगे। इसके अलावा कंटेम्प्रेरी सोशो रिलीजियस प्रैक्टिस की बात करेंगे, स्टैंड पॉइंट से इन्होंने बात करी थी, और इन्होंने कहा स्क्रिप्चर पे डिपेंड मत करिए, मेडिकल ओपिनियन भी याद रखिए, तो मेडिकल ओपिनियन से आप याद रखें अक्षय कुमार दत्त को, ठीक है, ये ध्यान रखना। मेडिकल ओपिनियन जो है ना चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट, उसके बाद अक्षय कुमार दत्त ने यहाँ पे करी थी, ये पॉइंट्स आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। बाकी किताब वगैरह आपको याद है ना कि, कि मतलब धर्मनीति वगैरह जो है, नेशनल आइडिया जो है उन्होंने लिखे थे ट्रीटी में, उसको बोलते हैं धर्मनीति, ठीक है, तो वो भी आप अक्षय कुमार दत्त से याद रखें। पॉइंट याद रखें बस, मेडिकल ओपिनियन और धर्मनीति, धर्मनीति, ठीक है। तो यहाँ से आप सीधा आंसर इसका लगा सकते हैं। और तत्वबोधनी सभा, तो तत्वबोधनी सभा तो आपको कंफ्यूजिंग दे रखी है यहाँ पे, लेकिन इसको याद रखना, मेडिकल ओपिनियन जो है यहाँ से आप कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में, और इसके अलावा आपका आ, अगला जो क्वेश्चन सेशन रहेगा वो जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा, और ये इसमें सेशन में कुछ परेशानी आई हो, कुछ क्वेश्चंस में डाउट हो, तो फिर से आप कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं कि कौन सी चीज़ें कैसे सुधारी जा सकती हैं। Thank you for watching this video.